तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर, एक WhatsApp को दो मोबाइल में कैसे चलाते हैं बिना WhatsApp वेब के, बिना किसी ऐप के। जी हां दोस्तों, WhatsApp में एक ऑफिशियल न्यू अपडेट आया है जिसकी मदद से आप एक WhatsApp को अपने दूसरे फोन में यूज कर सकते हैं। अगर आपके छोटे भाई बहन हैं और आप उनके WhatsApp पर नजर रखना चाहते हैं, उनके WhatsApp को अपने फोन में यूज करना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आपके छोटे बच्चे हैं, आप उनके WhatsApp पर नजर रखना चाहते हैं, उनके WhatsApp को अपने फोन में यूज करना चाहते हैं तो ऐसा आप कर सकते हैं। उनके फोन में भी WhatsApp चलेगा और आपके फोन में भी WhatsApp चलेगा, लेकिन उनको पता नहीं चलेगा कि आप उनका WhatsApp यूज कर रहे हैं, उनके WhatsApp पर नजर रख रहे हैं। इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। मैं आपको लेटेस्ट अपडेट के बारे में बताऊंगा। अगर आप एक सेटिंग भी मिस कर जाएंगे तो फिर आप एक WhatsApp को दो फोन में यूज नहीं कर पाएंगे। तो यहां पर आप देख लीजिए, ये वाला WhatsApp मैं आपको ये फोन में चलाकर दिखाऊंगा। अब मान लीजिए ये मेरा मेन मोबाइल है और यह है सेकंड मोबाइल, ठीक है। तो आपको अगर दूसरे मोबाइल में WhatsApp यूज करना है अपना, तो आपको क्या करना है, दूसरे फोन में WhatsApp को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। WhatsApp को डाउनलोड करने के बाद WhatsApp को ओपन करना है। इसके बाद आपको नीचे तीर के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है। अब यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर ऐड करने की जरूरत नहीं है, आपको ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी, लिंक टू एग्जिस्टिंग अकाउंट। जैसे कि आप देख सकते हैं, हो सकता है आपके फोन में लिंक के डिवाइस का ऑप्शन हो, या हो सकता है आपके फोन में सिर्फ यहां पर हेल्प का ऑप्शन हो, लिंक के डिवाइस का ऑप्शन हो ही ना। तो अगर आपके फोन में यहां पर लिंक के डिवाइस का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो यहां पर लिंक के डिवाइस के ऑप्शन को कैसे लाते हैं, इस टॉपिक पर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। उस वीडियो को देखने के बाद आप यहाँ पर लिंक के डिवाइस के ऑप्शन को ला सकते हैं, ठीक है। फिलहाल मेरे फोन में यहाँ पर लिंक टू एग्जिस्टिंग अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूं। जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर एक क्यूआर कोड देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, अपने मेन मोबाइल में WhatsApp को ओपन करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको लिंकेड डिवाइसेस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको लिंकेड डिवाइस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना जो स्क्रीन लॉक आपने लगा रखा है उसे अनलॉक कर लेना है, तो यहाँ पर स्कैनर ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है अपने मेन मोबाइल से, ठीक है। जैसे ही आप स्कैन करेंगे दोस्तों तो कुछ ही सेकंड में जो आपका मेन WhatsApp है वो दूसरे फोन में लॉगिन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लॉगिन हो चुका है। यहाँ से मैं बैक आता हूं तो आप देखेंगे यहाँ पर ये मेरा मेन WhatsApp है और ये दूसरे फोन में भी चल रहा है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इमरान जियो, इमरान जियो, आलिया, आलिया, आप देख सकते हैं। यहाँ से आप स्टेटस भी देख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपको मैं नंबर दिखा देता हूँ, सेम नंबर से दो WhatsApp चल रहे हैं अलग अलग फोन में। यहाँ पर आप नंबर देख लीजिए, मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पर दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं सेम नंबर से एक WhatsApp Do Mobile में चल रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप एक WhatsApp को दो मोबाइल में यूज कर सकते हैं बिना WhatsApp वेब के। ठीक है, अब बात करते हैं अगर आपने WhatsApp को लॉगिन कर लिया है दूसरे फोन में और आपको दूसरे फोन से WhatsApp को बंद करना है, लॉग आउट करना है, तो कैसे करेंगे। ये काम दोस्तों आप दोनों ही WhatsApp से कर सकते हैं, दोनों ही मोबाइल से कर सकते हैं। अगर आप सेकंड मोबाइल से करना चाहते हैं लॉग आउट तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहां पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहां पर आपको अकाउंट पर क्लिक करना है। तो यहां पर आपको लॉगआउट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही आप लॉगआउट पर क्लिक करेंगे तो दूसरे फोन से WhatsApp बंद हो जाएगा। अगर आप अपने मेन मोबाइल से लॉगआउट करना चाहते हैं तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, लिंकेड डिवाइसेस पर क्लिक करना है, यहां पर नीचे में आपको Android का ऑप्शन मिलेगा, आपको Android पर क्लिक करना है। अब यहां पर आपको लॉगआउट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही आप लॉगआउट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों दूसरे फोन से WhatsApp बंद हो जाएगा, लॉगआउट हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहां से हम बैक आते हैं। अब मैं यहां पर दोबारा से WhatsApp को ओपन करता हूं तो आप देखेंगे यहां पर ये लॉगआउट हो चुका है। नीचे हम कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, ये बंद हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए।